Krishna Janmashtami के लिए खास हम बनाएंगे इंस्टेंट चार स्वीट्स रेसिपीज़। पहले देख लेते हैं हेल्दी पंजीरी। आसान सी रेसिपी शुरू करते हैं पंजीरी की। पंजीरी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप घी गरम कर लिया है पैन में और उसमें डाल देंगे आधा कप चावल का आटा। घी और आटे को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे हम लो फ्लेम पर पका लेंगे। बीच-बीच में इसे चलाते रहिए। अगर आप कंटिन्यूसली इसे नहीं भी चलाएंगे ना तो भी चलेगा। तो यहाँ पे जो आटा है उसे भूनते हुए लगभग 10 मिनट हो चुका है और हम नोटिस करेंगे कि इसका हल्का-हल्का कलर भी चेंज हो गया। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। वैसे तो हर घर में पंजीरी अलग-अलग तरीके से बनता है, आप अपने हिसाब से इसमें इंग्रेडिएंट्स एडजस्ट कर सकते हैं। मैं इसमें ऐड करूँगी एक बड़ा चम्मच बादाम, काजू, जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। साथ ही इसमें डाल देंगे पिस्ता और एक चौथाई कप मखाना। इसके अलावा आप चाहें तो इसमें किशमिश, चिरौंजी या फिर जो ड्राई वाला कोकोनट आता है ना, उसे भी ऐड कर सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे लो फ्लेम पर पका लेंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। अब जो हमारा पंजीरी बन रहा है उसका कलर एकदम डार्क हो गया है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगी है। देखिए हमारा जो मखाना है ना वो भी एकदम क्रंची हो गया और बहुत अच्छे से भुन गया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और फिर इसमें फ्लेवर के लिए ऐड करेंगे इलायची पाउडर। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच इलायची पाउडर लिया है। जब तक कि हमारा मिश्रण ठंडा हो रहा है तब तक मैं चीनी को पीस लूँगी मिक्सर ग्राइंडर में। तो आधा कप गेहूं का आटा लिया था, उसके हिसाब से हमने एक चौथाई कप घी लिया है और एक चौथाई कप ही जाएगा इसमें चीनी। हमारा जो पंजीरी का मिश्रण है वो हल्का सा गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं है। इस टाइम पे हम ऐड करेंगे इसमें पिसी हुई चीनी। अगर आप पिसी हुई चीनी की जगह कुछ हेल्दी ऑप्शन ट्राई करना चाहते हैं तो आप देसी खांड भी ऐड कर सकते हैं या फिर जो गुड़ का पाउडर आता है ना वो भी यूज़ कर सकते हैं। हमने इसमें गेहूं का आटा, घी, ड्राई फ्रूट्स और मखाने ऐड किए हैं, जिसकी वजह से ये जो पंजीरी है ना बहुत ही हेल्दी और रिच बनकर तैयार हुई है। तो अगर आपको कभी थोड़ा सा वीकनेस लग रहा है और इंस्टेंट एनर्जी की ज़रूरत है तो उस टाइम पे आप इसे कंज्यूम कीजिए। फिर थोड़ा-थोड़ा करके अगर आप रोज़ इसे कंज्यूम करेंगे तो आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। और इस बार मैंने पंजीरी बनाई है खास जन्माष्टमी के लिए, तो सबसे लास्ट में इसमें मैं तुलसी का पत्ता भी ऐड कर लूँगी। इसे आप एक महीने तक आराम से स्टोर कीजिए एयर टाइट कंटेनर। पंजीरी के बाद हम बनाएंगे हेल्दी ड्राई फ्रूट से भरपूर mewa paag. तो mewa pak बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक सूखा नारियल ले लिया है और ग्रेटर में जो बड़ा वाला होल्स है ना उसकी मदद से मैंने नारियल को ग्रेट कर लिया है। तो 250 ml measuring cup के हिसाब से एक कप ग्रेट किया हुआ नारियल रेडी है हमारे पास। अब कढ़ाई में मैंने डाल दिया है एक बड़ा चम्मच घी और उसमें हम रोस्ट करेंगे कुछ काजू और बादाम।
हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रोस्ट करना है। बस कुछ ही मिनट्स में आपको दिखेगा कि बहुत ही प्यारा रंग आ गया है काजू और बादाम के ऊपर। इसे हम निकाल कर साइड में प्लेट में रख लेंगे। उसके बाद जो घी बच गई है कढ़ाई में, उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच मगज़ और दो बड़े चम्मच किशमिश। इन्हें भी लो टू मीडियम फ्लेम पर कुछ सेकंड्स के लिए हम रोस्ट कर लेंगे। और जैसे ही ये रोस्ट हो जाए, हम इसे सेम प्लेट में नहीं निकालेंगे जिसमें हमने काजू और बादाम निकाला था, हम इसे दूसरे प्लेट में निकाल कर रख देंगे। अब इसी कढ़ाई में हम ऐड करेंगे आधा कप मखाना और मखाने को भी तीन से चार मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। और तीन से चार मिनट बाद ही आप इसमें नोटिस करेंगे कि ये काफ़ी ज़्यादा क्रंची हो गए हैं। और जैसे ही ये क्रिस्पी हो जाए ना, हम इसे वही प्लेट में निकालेंगे जिसमें हमने काजू और बादाम निकाला था। अब लास्ट में बारी आती है हमारे ग्रेट किया हुआ नारियल की, जो पहले से ही वेट कर रहा है, वो भी इसी कढ़ाई में ऐड कर लेंगे और हम इसे दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। अगर आप इसे हाई फ्लेम पर रोस्ट करेंगे ना, तो नारियल जो है उसका रंग चेंज हो जाएगा, इसीलिए इसे लो फ्लेम पर ही रोस्ट कीजिए। तो अब तीन मिनट बाद अच्छे से ये भी रोस्ट हो गया है, इसे भी मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। अब जिस प्लेट में हमने मखाने, काजू और बादाम फ्राई कर कर रखे थे ना, उसे हम डाल देंगे ग्राइंडर के जार में और हमें इसका एकदम कोर्स पेस्ट तैयार करना है। बस पल्स मोड पर इसे ग्राइंड कर लीजिए दो से तीन बार और हमारा जो कोर्स पाउडर है वो बनकर रेडी हो जाएगा, बिल्कुल इस तरीके का। तो चलिए इन सबको कंबाइन करने के लिए हम शुगर सिरप तैयार करेंगे। और शुगर सिरप बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है आधा कप चीनी और एक चौथाई कप पानी। गैस का जो फ्लेम है वो यहाँ पे हाई रखिएगा। शुगर सिरप की जो कंसिस्टेंसी है वो हमें आधा से एक स्ट्रिंग के बीच में चाहिए, ज़्यादा नहीं, पर सिर्फ दो से तीन मिनट ही लगेंगे इस कंसिस्टेंसी में आने के लिए। देखिए बिल्कुल इसी तरह। अब जितनी जल्दी हो सके आप गैस का फ्लेम एकदम लो कर दीजिए और सारा जो हमने भून के रखा हुआ है ना, वो सब कुछ इसमें ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले इसमें मैंने ग्रेट किया हुआ नारियल डाल दिया था जो भून के रखा था हमने। उसके बाद किशमिश और मगज ऐड कर लिया है। अब डाल देंगे हम मखाने, बादाम और काजू जिसे हमने ग्राइंड कर लिया था। और फाइनली इसमें फ्लेवर के लिए हम ऐड करेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। अब लो फ्लेम पर ही इसे हम एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। देखिए हमारी जो बर्फ़ी है वो जमने लग गई है। जो स्पून है जिससे मैं चला रही हूँ उस पर वो स्टिक होने लग गया है। तो अब जो सारा मिश्रण है वो एक साथ आ गया है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। मैंने यहाँ पे एक स्टील का प्लेट ले लिया है जिसे पहले से ही घी से ग्रीस कर लिया था। ये जो प्लेट है ना ग्रीस किया हुआ, वो पहले से ही आप रेडी रखिए, क्योंकि हमारी जो बर्फ़ी है ना वो बहुत ही जल्दी जमने लगती है। अब हम एक स्पून की सहायता से अच्छे से इसे स्प्रेड कर लेंगे और फिर जैसे ही ये हल्का ठंडा होना हम इसमें कट्स लगा लेंगे।
वरना पूरा ठंडा होने के बाद अगर हम इसे कट करने का ट्राई करेंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि थोड़ा हार्ड हो जाएगा ये। इसीलिए जब हमारी बर्फ़ी का मिश्रण हल्का गर्म हो तभी कट्स लगा लीजिए। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए,
फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तीसरी रेसिपी हम बनाएंगे इंस्टेंट mathura ke pede की। चलिए शुरू करते हैं।
mathura ke pede बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है, जिसमें हम ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच घी का। जैसे ही घी गर्म हो जाए इसमें डाल देंगे डेढ़ कप मिल्क पाउडर। 250 एम एल का जो मेजरिंग कप आता है ना, वो यहाँ पे इस्तेमाल करके मैंने डेढ़ कप लिया है। अब हम मिल्क पाउडर को घी के साथ अच्छे से मिला लेंगे। और हो सकता है कि मिक्स करते वक्त आपको ऐसा लगे कि मिल्क पाउडर की गांठें बन गई हैं, तो नो वरीज, स्पैचुला की मदद से आप गांठों को तोड़ते जाइए इस तरह। तीन मिनट हो चुका है मिल्क पाउडर को भूनते हुए। यहाँ पे मैंने और एक टेबलस्पून घी डाल दिया है। फिर से मिक्स कर लीजिए और कंटिन्यूसली चलाते रहिए। और ध्यान दीजिएगा यहाँ पे फ्लेम लो टू मीडियम ही रखिएगा, वरना अगर आपने फ्लेम ज़रा भी हाई कर दिया ना, हो सकता है आपका जो मिल्क पाउडर है नीचे से वो जल जाए और इसकी वजह से हमारे जो पेड़े बनेंगे ना उसका स्वाद अच्छा नहीं आएगा। इसीलिए लो टू मीडियम रखिए। छः मिनट हो चुका है। अब देखिए हमारा जो मिल्क पाउडर है उसका कलर भी हल्का हल्का चेंज हो रहा है। यहाँ पे हम और एक टेबलस्पून घी का डाल देंगे। टोटल मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है तीन बड़े चम्मच घी। फिर से अच्छे से मिला लेंगे इसको। और अगर किसी भी पॉइंट पे ऐसा लग रहा है ना आपको कि नीचे से जल रहा है, ब्लैक हो रहा है, तो फ्लेम वहाँ पे एकदम लो कर दीजिए और फिर चलाइए। तो अब ऑलमोस्ट दस मिनट हो चुका है और हमारा मिल्क पाउडर का जो कलर है वो धीरे-धीरे करके डार्क होता जा रहा है। और फाइनली अब बारह मिनट हो गए हैं and this is the perfect colour जो हमें चाहिए पेड़े के लिए। अगर आप और ज़्यादा ब्राउन करेंगे ना इससे तो पेड़ा बहुत ही ज़्यादा डार्क कलर का हो जाएगा और हो सकता है थोड़ा सा जलने की भी स्मेल आ जाए उसमें। तो बारह मिनट बाद इसमें हम ऐड करेंगे आधा कप दूध। दूध को मैंने पहले से ही बॉईल करके नॉर्मल टेम्परेचर में कर लिया है और धीरे-धीरे करके हम दूध को ऐड करेंगे। हमारा जो पेड़े का मिश्रण है वो बहुत ही अच्छी तरीके से कंबाइन हो गया है यहाँ पे। अब बस दो मिनट और हम पकाएंगे इसे लो फ्लेम पर और दो मिनट बाद गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। उसके बाद फ्लेवर के लिए हम इसमें ऐड करने वाले हैं इलायची पाउडर। ऐड करना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप इलायची का फ्लेवर नहीं पसंद करते हैं तो मत ऐड कीजिए। तो आधा चम्मच के करीब मैंने इलायची पाउडर लिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे और हमारा जो मिश्रण है वो काफ़ी गर्म है अभी, उसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे।
पाँच से छः मिनट के लिए जो मिश्रण है उसको मैंने ठंडा कर लिया था और फिर प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। अगर हम गरम-गरम में ही चीनी डाल देंगे ना तो हमारा जो चीनी है वो मेल्ट हो जाएगा और एकदम लूज़ बनेगा हमारा पेड़े का मिक्सचर। इसलिए जब थोड़ा सा ही गर्म रहे ना तब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप चीनी का इस्तेमाल किया है जिसे मैंने पीस लिया था। चीनी की जगह आप चाहे तो बूरा या टगार भी यूज़ कर सकते हैं। अपने हाथों की सहायता से अच्छे से मसलते हुए हम चीनी को मिक्स कर लेंगे मिश्रण के साथ। उसके बाद अपने हाथों को हल्का सा ग्रीस कर लीजिए घी से और फिर पेड़े बनाइए। अब मथुरा के जो पेड़े हैं उनका कोई परफेक्ट शेप तो होता नहीं, तो आप अपनी मर्ज़ी से इसे कोई भी शेप दे सकते हैं, चाहे तो सर्कल शेप दे दीजिए। मैंने यहाँ पे रफली रेक्टेंगल शेप दिया है। तो थी ना ये बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी मथुरा के पेड़े की, ना ही आपको कोई मावा या खोए की ज़रूरत है इसे बनाने के लिए। अब हमारे सारे पेड़े बनकर रेडी हैं, चलिए हम इसे कोट कर लेंगे। कोट करने के लिए आप यहाँ पे बूरा या टगार यूज़ कर सकते हैं या पिसी हुई चीनी भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप भी इसे घर में ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि रेसिपी कैसा लगा। I am hundred percent sure अगर आप बिल्कुल इसी तरीके से फॉलो करके बनाएंगे ना तो आपके पेड़े भी एकदम मज़ेदार बनेंगे। और अगर रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इसे बनाकर एंजॉय कर पाए।
Last but not the least हम बनाएंगे इंस्टेंट motichur laddu. बिल्कुल हलवाई जैसे बने हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
यहाँ पे मैंने एक कप चना दाल को भिगो दिया है तीन घंटे के लिए पानी में। आप चाहें तो इसे रात भर के लिए भी भिगो कर रख सकते हैं। तीन घंटे बाद जैसे हम इसे कट कर रहे हैं ना, फिंगर्स की सहायता से इजीली कट हो रहा है। 250 एम एल का मेजरिंग कप इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो कोई कटोरी भी यूज़ कर सकते हैं। अब जिस पानी में मैंने सोक किया था उसे फेंक कर इसमें दो से तीन बार हम फ्रेश वाटर ऐड करेंगे और अच्छे से धो लेंगे। फाइनली इसका सारा पानी निकाल कर इस चना दाल को हम ऐड करेंगे ग्राइंडर के जार के अंदर और फिर हम इसे पल्स मोड पर ग्राइंड कर लेंगे। तो बीच-बीच में इसे चलाते रहिए और ऑन ऑफ ऑन ऑफ करते रहिए अपने ग्राइंडर के जार को। हमें इसका एकदम स्मूथ पेस्ट नहीं तैयार करना है, बिल्कुल कोर्स सा पेस्ट रेडी होना चाहिए यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारा चना दाल भी ग्राइंड हो गया है, चलिए इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने एक कढ़ाई में तेल रख दिया है गर्म होने के लिए, और जैसे ही तेल गर्म हो जाए, जो चना दाल हमने पीस के रखा है ना, उसके छोटे-छोटे पीसेस इसमें डाल देंगे। जब आप बैटर तेल में डालें ना तो उसे अच्छे से हाथों के बीच में प्रेस कीजिए और फिर ऐड कीजिए, वरना अगर आप ऐसे ही डाल देंगे ना बैटर को तो उसके कुछ पार्ट स्प्रेड हो जाएंगे तेल में और वो पूरा बिखर जाएगा। और तेल में डालने के बाद कुछ सेकंड्स के लिए इसे ऐसे ही रहने दीजिए, फिर चलाइएगा, वरना इस तरीके से हाल होगा जैसे मेरा एक वड़ा का हुआ है। देखिए पूरा स्मैश हो गया है, लेकिन जो बाकी वड़े हैं उन्हें मैंने ज़रा भी टच नहीं किया था। एक मिनट बाद इसे मैं अलट पलट कर सेक रही हूँ और वो एकदम परफेक्ट शेप में है अभी भी।
इसे मैंने मीडियम टू हाई फ्लेम पर सेक लिया है और इसका कलर हमें ब्राउन नहीं होने देना है, हल्का सा येलोइश गोल्डन ही रखिएगा। उसके बाद इसके हम छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे और फिर से इसे ऐड करेंगे ग्राइंडर के जार के अंदर। अगर आपके जो वड़े हैं वो बहुत ज़्यादा गर्म है तो उसे हल्का सा ठंडा कर लीजिए और फिर इसे ग्राइंड कीजिए। और यहाँ पे भी ग्राइंड करते वक्त बिल्कुल पाउडर नहीं बना देना है, कोर्सली ग्राइंड कीजिएगा यहाँ पे। तो बूंदी की जगह जो हम यूज़ करने वाले हैं मिक्सचर वो ग्राइंड करके बिल्कुल रेडी है। देखिए बिल्कुल दानेदार बना है ना बूंदी के जैसा ही। अब हम चाशनी बनाएंगे। चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने वही एक कप लिया है जिससे मैंने चना दाल मेजर किया था और एक कप चीनी यूज़ की है। तो लड्डू बनाने के लिए एक कप चना दाल, एक कप चीनी और उसका आधा कप पानी। गैस का फ्लेम यहाँ पे हाई रखेंगे और चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। तो हमारा शुगर सिरप यहाँ पे अच्छे से बॉईल होना स्टार्ट हो गया है। इसकी हमें एक तार की चाशनी तैयार करनी है। तो बॉईल होते होते लगभग पाँच से छः मिनट हो गया है। चलिए चेक करते हैं कि हमारी एक तार की चाशनी बनी कि नहीं। देखिए बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी बन गई है हमारे शुगर सिरप की। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम एकदम लो कर दीजिए और अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर, पिंच ऑफ मैंने सैफरन कलर लिया है या फिर ऑरेंज कलर यूज़ कर सकते हैं आप, और दो बूंदे ऐड कर दीजिए लेमन जूस की। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और फिर हमने जो चना दाल ग्राइंड करके रखा था ना वो ऐड कर लेंगे इसमें। अब ये जो सारा मिश्रण है ना उसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ये मिश्रण एकदम ड्राई लग रहा है तो आप साइड में फिर से शुगर सिरप बना के थोड़ा सा इसमें ऐड कर सकते हैं। पर अगर आप प्रॉपर मेजरमेंट्स के साथ लेंगे ना चीनी, पानी और चना दाल, तो इसकी ज़रूरत आपको ज़रा भी नहीं पड़ेगी। अब लड्डू का जो सारा मिश्रण है अच्छे से कंबाइन हो गया है। यहाँ पे खरबूजे के बीज ले लिए हैं मैंने, जिसे पहले ही मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया है। motichoor laddu बना रहे हैं तो हलवाई वाले भी खरबूजे के बीज हमेशा ऐड करते ही हैं, इसलिए मैंने भी ऐड कर लिया इसमें। बस एक और मिनट हम पका लेंगे इसे लो फ्लेम पर और फिर इसे ठंडा कर लेंगे। जैसे ये ठंडा हो जाए ना, एकदम कंफर्टेबल रहे आपको टच करने के लिए, हम इसके बॉल्स बनाएंगे उस समय। लड्डू का साइज़ आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं कि आपको कितना छोटा या बड़ा बनाना है। तो इतने मेजरमेंट्स में हमारा लगभग पंद्रह लड्डू बनकर रेडी है। आप इसे आराम से एयर टाइट कंटेनर के अंदर स्टोर कर सकते हैं, एक हफ्ते के लिए ज़रा भी ख़राब नहीं होगा, या फिर आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। आप भी इसे अपने घर पे ट्राई कीजिए और एंजॉय कीजिए। साथ ही कमेंट बॉक्स में बताना भूलिएगा मत कि आपको रेसिपी कैसी लगी। और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इसे बनाकर एंजॉय कर पाएँ। और Tastyvegrecipe को Subscribe कीजिए, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना भूलिएगा नहीं ताकि मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचे। आप चाहे तो इस लड्डू को गार्निश कर सकते हैं कटे हुए पिस्ते के साथ।
तो मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक वीडियो देखने के लिए thank you very much. Keep watching.